गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। सत्र 2019-20 में जो बीएससी पार्ट थर्ड में स्टूडेंट्स थे, जो कि अब सितंबर अक्टूबर में एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, ये वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूँ। जैसा कि आपको पता है कि यूट्यूब पर बीएससी पार्ट थर्ड के लिए linearalgebra की क्लासें चल रही हैं और अप्रॉक्सीमेटली 20-22 वीडियो linearalgebra के यूट्यूब पर डाले जा चुके हैं, लेकिन वो मेनली उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो सत्र 2020-21 में बीएससी पार्ट थर्ड में आए हैं। आज का ये वीडियो मैं कोटा यूनिवर्सिटी के गवर्नमेंट कॉलेज karauli के बीएससी पार्ट थर्ड मैथमेटिक्स के उन स्टूडेंट्स को संबोधित कर रहा हूँ जो 21 सितंबर से चार, अ, शुरू होने वाले बीएससी पार्ट थर्ड मैथमेटिक्स के एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं। आपको पता है कि ये एग्ज़ाम मार्च अप्रैल में ही होने थे, लेकिन कोरोना पेंडेमिक की वजह से नहीं हो पाए और अब हो रहे हैं। तो इन एग्ज़ाम्स में क्या चेंजेस हैं उसके बारे में पहले हम बात कर लें। क्वेश्चन पेपर जो पहले 3 घंटे का हुआ करता था, अब 2 घंटे का होगा। ये तो सबको पता ही है कि 21 सितंबर से एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं और टाइम टेबल सबके पास आ ही गया है। तो अब पेपर 2 घंटे का होगा, शाम को 4 से 6, 4 P M to 6 P M. इस पेपर में एक चेंज तो ये हो गया कि 3 घंटे की बजाय 2 घंटे का है, और दूसरा चेंज ये है कि जो section A, section B, section C में पेपर बटा होता है, पेपर तो अभी भी वैसा ही आएगा क्योंकि पेपर पहले ही छप चुके थे और वही पेपर आने हैं। लेकिन अब आपको करना यह है कि सेक्शन सी नहीं करना है, अब आपको केवल सेक्शन ए और सेक्शन बी के क्वेश्चन ही करने हैं। सेक्शन एक बार अगर आप चाहें तो मैं जो नॉर्मल पैटर्न होता है पहले उसे बता दूं। नॉर्मल पैटर्न ये होता है कि पूरा क्वेश्चन पेपर 3 यूनिट्स में ब-, बटा होता है, यूनिट, अ, 3 सेक्शंस में बटा होता है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन ए में 10 क्वेश्चंस होते हैं छोटे-छोटे, सभी करने होते हैं। सेक्शन बी में हर यूनिट से 2 क्वेश्चन आते हैं और उन 2 में से एक करना होता है। इस तरह से कुल 5 क्वेश्चंस सेक्शन बी में करने होते हैं। और सेक्शन सी में हर यूनिट से मैक्सिमम एक क्वेश्चन लेते हुए टोटल 4 क्वेश्चंस आते हैं, जिनमें से आपको 2 करने होते हैं। तो अब आपको सेक्शन सी के वो 2 मेजर क्वेश्चंस नहीं करने हैं, केवल सेक्शन ए के 10 क्वेश्चंस और सेक्शन बी में 5 क्वेश्चंस वो करने हैं।
सेक्शन सी के जो दो क्वेश्चंस के मार्क्स थे वो सेक्शन ए और सेक्शन बी में ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। कैसे डिस्ट्रीब्यूट होंगे उसका एक रफ आइडिया मैं आपको दे दूं। जैसे 50 नंबर का अगर आपका पेपर है, जैसा कि आप जानते हैं कि फिजिक्स और केमिस्ट्री में सभी छः पेपर 50-50 नंबर के होते हैं और मैथमेटिक्स में भी आपके जो थर्ड पेपर है वो 50 नंबर का होगा। उस थर्ड पेपर में 25 नंबर का प्रैक्टिकल होगा और फर्स्ट और सेकंड पेपर मैथमेटिक्स के 75 नंबर के होते हैं। तो 50 नंबर के पेपर की अगर बात करें तो 50 नंबर के पेपर में ये होगा कि जो सेक्शन ए में 10 क्वेश्चन हैं वो डेढ़ डेढ़ नंबर के हो जाएंगे, यानी टोटल 15 नंबर। और सेक्शन बी में जो 5 क्वेश्चंस आपको करने हैं वो छः छः नंबर के, सात सात नंबर के हो जाएंगे, यानी 35 नंबर। 75 नंबर वाले पेपर में डिस्ट्रीब्यूशन अकॉर्डिंगली चेंज हो जाएगा। शायद ऐसे होगा कि 75 नंबर वाले पेपर में सेक्शन ए में जो 10 क्वेश्चंस आएंगे वो दो दो नंबर के हो जाएंगे और सेक्शन बी में जो 5 क्वेश्चंस करने हैं वो ग्यारह ग्यारह नंबर के हो जाएंगे। तो 55 नंबर का सेक्शन बी और 20 नंबर का सेक्शन ए, और 50 नंबर वाले पेपर में 15 नंबर का सेक्शन ए और 35 नंबर का सेक्शन बी। ये मैंने रफ आइडिया बताया है, इसमें मामूली चेंज हो सकता है क्योंकि यूनिवर्सिटी की तरफ से लिखित में अभी मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन नहीं आया है, लेकिन लगभग ऐसा ही होगा। तो अब महत्व बढ़ जाता है शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस और मध्यम लंबाई के क्वेश्चंस का, क्योंकि मेजर क्वेश्चंस आपको नहीं करने हैं। तो मैथमेटिक्स में शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस जो होते हैं सेक्शन ए में, वो मेनली फार्मूलाज एंड डेफिनेशंस होती हैं। तो अब आप जब प्रिपरेशन करें तो इस बात का ध्यान रखें कि फार्मूलाज एंड डेफिनेशंस को बहुत अच्छी तरह करें, क्योंकि पहले वो आधा नंबर या एक नंबर का आता था, अब वो दो नंबर का आएगा। और सेक्शन बी में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आप जानते हैं कि मध्यम दर्जे के होते हैं, मध्यम लंबाई के होते हैं, मीडियम लेंथ के होते हैं। तो अब आप फोकस करें मीडियम लेंथ के जो आपके थ्योरम्स हैं, मीडियम लेंथ के जो एग्जाम्पल्स हैं, उन पे ज़्यादा फोकस करें, उनके आने के चांसेस ज़्यादा हैं। और जो बहुत बड़े क्वेश्चंस हैं, बहुत बड़ी थ्योरम्स हैं या बहुत बड़े एग्जाम्पल्स हैं जो कि सेक्शन सी में ही आ सकते थे, उनको आप सेकंड प्रायोरिटी पे रख सकते हैं। तो एक तो ये क्वेश्चन पेपर में बदलाव है। दूसरी बात मैं कर लूँ प्रैक्टिकल एग्जाम्स की।
बहुत सारे कॉलेजों में तो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स पहले हो गए थे और बहुत कॉलेजों में नहीं हुए हैं, हमारे कॉलेज में नहीं हुए हैं, गवर्नमेंट कॉलेज karauli में प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स नहीं हुए हैं। तो अब प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कैसे होंगे? प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में ये होगा कि आपका जो पूरे साल जो आपने प्रैक्टिकल किए हैं और उसका जो प्रैक्टिकल रिकॉर्ड बनाया है, यानी जो प्रैक्टिकल फ़ाइल बनाई है, वही आपसे ले ली जाएंगी और एक्सटर्नल एग्जामिनर आकर उन प्रैक्टिकल फाइल्स के आधार पर मार्किंग करेंगे। एक्चुअल प्रैक्टिकल एग्ज़ाम नहीं होगा। तो इस बात का भी ध्यान रखें। अब क्योंकि आज तेरह तारीख हो गई है और इक्कीस तारीख से आपके एग्ज़ाम शुरू होने हैं, तो इस बात के तो कोई चांसेस हैं नहीं कि तेरह और इक्कीस के बीच में आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम हों, तो वो नहीं होंगे। तो आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम, अम, आपके जो मेन पेपर हैं वो समाप्त होने के बाद हो सकते हैं या सारे पेपर समाप्त होने के बाद होंगे। वो जब भी होंगे आपको एग्ज़ामिनेशन हॉल में जब आप कोई पेपर देने आएंगे तब सूचित कर दिया जाएगा कि आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कब हैं। और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में आपको करना केवल ये होगा कि जो आपकी फ़ाइलें हैं जो तैयार होंगी या नहीं हो, अगर किसी की तैयार तो तैयार कर लें, वो फ़ाइल जमा कराने आना है और मार्किंग उन्हीं फ़ाइल के आधार पर होगी। एक्चुअल प्रैक्टिकल एग्ज़ाम नहीं होगा इस साल। अ, ये बात मैं दोनों तरह के स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूँ, यानी कि जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं और जो एक्स स्टूडेंट्स हैं और जो नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट्स हैं। नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट्स के भी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम इसी तरह से होंगे। तो, अ, नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट्स को भी प्रैक्टिकल फाइल सबमिट करनी होंगी, चाहे maths में हो, चाहे फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैं जूलॉजी, बॉटनी सभी में। तो ये भी ध्यान रखें कि नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट्स या प्राइवेट स्टूडेंट्स भी प्रैक्टिकल फाइल बना लें या एग्ज़ाम देने के बाद बना लेना और वो सबमिट करनी होंगी। इसके बाद आते हैं हम बा-, इस बात पर कि पढ़ाई कैसे करें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास फ़ोन आए हैं और वो ये कह रहे हैं कि सब हमने तो ये सोचा था कि एग्ज़ाम नहीं होंगे और इसलिए हमने पढ़ाई छोड़ दी और अब दोबारा से इतने कम समय में हम कैसे प्रिपरेशन करें। तो सिचुएशन के हिसाब से ही सारी चीज़ें होती हैं और सिचुएशन के हिसाब से ही हमें अपने आप को उनमें ढालना पड़ता है। आ, टाइम कम है तो मेरे विचार से सेक्शन सी हट गया है तो थोड़ा भार भी कम हुआ है। अब जो भी सिचुएशन है करना तो है। आपने पूरी साल पढ़ा है, बस यही तो है कि तीन चार महीने आप आउट ऑफ टच हो गए हैं, तो उसे ताज़ा ही तो करना है, रिवाइज़ ही तो करना है। तो आप हिम्मत से पढ़ाई शुरू करें और रैपिडली पढ़ें, तेज़ी से पढ़ें, ताकि आपके कम समय में ही सारा जो आपने पिछले साल पूरा पढ़ा था वो दोबारा रिवाइज़ हो जाए, और वो हो जाएगा।
मैं भी प्रयास करूँगा कि कुछ वीडियोस आपको रैपिड स्टडी के हिसाब से डाल दूँ, जिसमें कि क्योंकि आपको राइटिंग मटेरियल की तो ज़रूरत नहीं है, आपके सबके पास नोट्स हैं, पूरी साल आपने पढ़ा है। थोड़ा सा कंसेप्ट लेवल पर चीज़ों को मैं एक बार रिपीट कर दूंगा, लेकिन वो उतना अधिक नहीं हो पाएगा, आपको सेल्फ स्टडी पर ही रिलाई करना चाहिए। जितना मेरे से हो पाएगा प्रयास उतना मैं करूँगा, क्योंकि दूसरे भी काम होते हैं और रेगुलर वीडियोस भी हमारे बन बन रहे हैं और एग्ज़ाम भी हैं। तो मैं दो तीन चार वीडियोस आपको एक सभी पेपर्स में कंसेप्ट के लेवल पर रिपीट करने के लिए या आपको कंसेप्ट को रिवाइज़ करने के लिए या याद दिलाने के लिए डाल दूंगा, तो वो आप उनको पढ़ लें। आज इस वीडियो में मैं linearalgebra के कुछ कंसेप्ट्स को डिस्कस करने जा रहा हूँ, तो वो आप समझ लें और दो तीन वीडियो में तब तक आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं उससे पहले और डाल दूँगा। Thanks to all. Government college Karauli के सेशन 2019-20 के BSc part third year mathematics के स्टूडेंट्स का स्वागत है एक बार फिर। मैं Rafique Ahemad। हम बात कर रहे थे कि linearalgebra में कैसे पढ़ाई करनी है। तो एक तो आप ये करें कि जो मेरे 20-25 वीडियोस यूट्यूब पर उपलब्ध हैं उन्हें पढ़ लें, और दो चार दिन में और भी आ जाएंगे। दूसरा, यानी जितना उन वीडियोस में हो चुका है उसे तो मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ, उससे आगे के पॉइंट्स हम डिस्कस करें। हमने उन वीडियोस में वेक्टर स्पेस की डेफिनेशन, वेक्टर स्पेस के एग्जांपल्स, उसके बाद वेक्टर सबस्पेस और वेक्टर सबस्पेस की थ्योरम्स पढ़ी थी। एक बार जितना मटेरियल उन वीडियोस में अवेलेबल है उसको मैं बहुत शॉर्ट में रिपीट कर दूं। एक सेट वी अपनी या वी पर लगने वाली एक कंपोजिशन प्लस के लिए अबेलियन ग्रुप होता है, और एक कोई फील्ड है एफ प्लस डॉट, तो ये सेट वी या ये अबेलियन ग्रुप वी प्लस इस फील्ड एफ पर वेक्टर स्पेस कहलाता है अगर एक एक्सटर्नल कंपोजिशन जिसको डॉट सिंबल दिया गया वो एफ क्रॉस वी से वी में इस तरह से डिफाइंड हो कि फॉलोइंग फोर प्रॉपर्टीज़ सेटिस्फाइड हों। जो पहली प्रॉपर्टी थी वो है वी वन, उसको हमने नाम दिया था, एक स्केलर और दो वेक्टर्स लिए जाते हैं और ये A dot X plus A dot Y आए। वी टू में दो स्केलर्स का सम एक वेक्टर से डॉट करें तो A dot X plus B dot X प्राप्त हो। थर्ड प्रॉपर्टी में scalar dot scalar dot vector must be equal to scalar into scalar dot vector. And fourth property में जो फील्ड का वन है उसको जब हम किसी भी वेक्टर से डॉट करें तो वही वेक्टर आए। Here A and B are scalars यानी elements of field and X Y are vectors that is elements of V. तो ये तो होता है वेक्टर स्पेस। वेक्टर स्पेस के एग्जाम्पल्स हमने बहुत पढ़े हैं। जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला एग्जाम्पल है वो वी एन है, एन ट्यूपल्स का सेट वी एन, जिसमें कि एन कंपोनेंट वाले वेक्टर होते हैं, जहां सभी एन कंपोनेंट्स फील्ड आर के एलिमेंट्स हों। ये set V N over the field R vector space होता है। फिर इसके बहुत सारे पर्टिकुलर रूप बन जाते हैं। एन बराबर तीन ले लें तो वी थ्री बन जाएगा, एन बराबर दो ले लें तो वी टू, एन बराबर चार ले लें तो वी फोर एंड सो ऑन। ये मेन वेक्टर स्पेस हमने पढ़ा था। इसके अलावा सेट ऑफ पॉलिनोमियल्स, बहुपदों का समुच्चय पी एक्स अगर उसको नाम दें तो इसमें सभी घात के बहुपद होंगे, जैसे सिग्मा ए एन एक्स की पावर एन प्रकार के बहुपद जहां coefficients A N belong to the field जो कि एफ हो सकता है या आर हो सकता है। ये सभी बहुपदों का सेट क्षेत्र आर पर सदिश समष्टि होता है, ये वेक्टर स्पेस हमने पढ़ा। सेट ऑफ फंक्शंस को भी वेक्टर स्पेस प्रूव किया, फलनों का समुच्चय। इसके अलावा सेट ऑफ मैट्रिसेस लिया था, जैसे नाम अगर, अगर हम उसको एम दे दें तो ये set of matrices A I J M by N such that all elements of these this matrix A I J belong to जो भी हम फील्ड है, अगर फील्ड आर लें तो आर, फील्ड एफ लें तो एफ, जो भी फील्ड है। तो ये मैट्रिसेस का सेट क्षेत्र आर पर वेक्टर स्पेस होता है, यानी एम ओवर आर। ये जनरलाइज्ड एग्जांपल है, इसके बहुत सारे पर्टिकुलर केस ले सकते हैं। जैसे इसमें एम बाई एन साइज के मैट्रिसेस लिए गए हैं, दो बाई तीन साइज के मैट्रिसेस का समुच्चय बना लें वो वेक्टर स्पेस होगा, चार बाई दो साइज के मैट्रिसेस का सेट बना लें वो वेक्टर स्पेस होगा। किसी भी साइज के मैट्रिसेस का सेट बना लें तो वो वेक्टर स्पेस होगा। तो एन ट्यूपल्स का सेट, पॉलिनोमियल्स का सेट, मैट्रिसेस का सेट, फंक्शंस का सेट, फंक्शंस का सेट भी जिसमें कि कोई प्रकार के फलन हैं, जैसे function f such that f is a function from I into R and f is continuous, यानी इसमें ऐसे फलन हैं जो आई से आर में डिफाइंड हैं और जो संतत हैं। तो ये फलनों का समुच्चय है और ये भी क्षेत्र आर पर वेक्टर स्पेस होता है। Here I is closed interval zero to one. तो ये हमने कुछ वेक्टर स्पेस के एग्जांपल्स लिए थे, इन सबको रिवाइज कर लें। इन वेक्टर स्पेस में ज़ीरो वेक्टर कौन सा होता है, किसका इन्वर्स क्या होता है, इसमें एडिशन यानी कि सदिश योग संक्रिया कै-, कैसे डिफाइंड है, और आउटर कंपोजिशन यानी एक्सटर्नल कंपोजिशन की क्या परिभाषा है, वो सब रिवाइज कर लें। तो वेक्टर स्पेस की ये डेफिनेशन और वेक्टर स्पेस के एग्जांपल्स। इसके अलावा हमने वेक्टर स्पेस के कुछ और प्रॉपर्टीज़ के लिए थ्योरम पढ़ी थी, जिनका स्टेटमेंट यहाँ केवल मैं रिवाइज कर रहा हूँ। जैसे any scalar dot zero vector तो ज़ीरो वेक्टर ही होता है। किसी वेक्टर अल्फ़ा को वेक्टर बीटा के प्रतिलोम से डॉट करें या अल्फ़ा के प्रतिलोम को वेक्टर बीटा से डॉट करें तो आता है minus of alpha dot beta. और भी प्रॉपर्टीज़ थी, जैसे एक स्केलर और एक वेक्टर का डॉट ज़ीरो वेक्टर केवल तभी आ सकता है जब या तो स्केलर ज़ीरो हो या वेक्टर ज़ीरो वेक्टर के बराबर हो।
तो इस तरह से एक थ्योरम थी, उसको रिवाइज करें, पढ़ें, याद करें उसका प्रूफ। इसके बाद हम वेक्टर सबस्पेस पर आए, सब स्पेस पर आए। वेक्टर सब स्पेस या सदिश उपसमष्टि वो क्या होती है? V over the field F अगर एक वेक्टर स्पेस है और अगर W V का एक सबसेट है, W ऐसा सबसेट है कि W भी उन्हीं कंपोजिशंस के लिए, जिन कंपोजिशंस के लिए V vector space है, उन्हीं कंपोजिशंस के लिए W भी इसी फील्ड F पर अपने आप में वेक्टर स्पेस हो जाए तो हम W को V का वेक्टर सब स्पेस या सदिश उपसमष्टि कहते हैं। यानी जो सदिश उपसमष्टि का कंसेप्ट है वो यह है कि जिसे हम सब स्पेस कह रहे हैं वो अपने आप में पूरी तरह से वेक्टर स्पेस ही है। सब स्पेस केवल इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वो एक बड़े वेक्टर स्पेस का सबसेट है। इसमें कंपोजिशन सेम होती है, जो सदिश योग V का होता है वही संक्रिया W पर लगती है, और जो external composition F cross V से V में डिफाइंड होती है उसी का कॉन्ट्रैक्शन या संकुचन F cross W से W में डिफाइंड हो जाता है। तो अगर किसी वेक्टर स्पेस का सबसेट जो उन्हीं कंपोजिशंस के लिए इटसेल्फ वेक्टर स्पेस हो वो सब स्पेस होता है। फिर ये तो सब स्पेस की डेफिनेशन है, लेकिन अगर हमें किसी को सब स्पेस प्रूव करना है तो बाय डेफिनेशन प्रूव करेंगे तब तो हमें कई चीज़ें प्रूव करनी पड़ेंगी। W को अपने आप में वेक्टर स्पेस प्रूव करना होगा और उसके लिए हमें प्रूव करना पड़ेगा कि W एक अबेलियन ग्रुप है, external composition F cross W से W में वेल डिफाइंड है, और बाकी के जो चार प्रॉपर्टीज़ होती हैं V one, V two, V three, V four वो भी सेटिस्फाइड होती हैं। तो बाई डेफिनेशन अगर हमें W को सब स्पेस प्रूव करना है जब तो वैसे करना होगा, लेकिन W को सब स्पेस प्रूव करने के लिए शॉर्ट तरीके, उसके लिए हमने तीन थ्योरम्स पढ़ी थी और उन थ्योरम्स में से जो तीसरी थी उसका स्टेटमेंट ये था कि अगर W V का सब सेट है, उपसमुच्चय है, W नॉन एम्प्टी है और W में एक प्रॉपर्टी ये और आ जाए कि कोई भी दो स्केलर्स फील्ड के एलिमेंट्स और कोई भी दो W के vectors that is alpha and beta belongs to alpha and beta belong to W, ये लेने पर इन दोनों वेक्टर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन यानी A alpha plus B beta भी W में आ जाए, तो इन तीन बातों से ये सिद्ध हो जाता है कि W V का सब स्पेस है। तो सब स्पेस प्रूव करने का शॉर्ट तरीका ये था। ये जो तीन थ्योरम है इसमें से तीसरी ये है जिसमें कि लीनियर कॉम्बिनेशन का कंसेप्ट है। उससे पहले वाली दो में ये वाली कंडीशन की बजाय दो कंडीशंस हैं। एक तो यह है कि इस एक स्केलर एफ का एलिमेंट और एक अल्फ़ा डब्लू का एलिमेंट ऑपरेट करें ए डॉट अल्फ़ा, तो डब्लू का ही एलिमेंट आ जाए। और दूसरा ये कि दो डब्लू के वेक्टर्स लेकर जोड़ें अल्फ़ा प्लस बीटा, तो वो डब्लू का ही आ जाए। यानी सबसेट और नॉन एम्प्टी होने के अलावा ये दो कंडीशंस, ये एक थ्योरम है, और एक थ्योरम में ये अल्फ़ा प्लस बीटा की बजाय अल्फ़ा माइनस बीटा की कंडीशन है। तो दोनों तीनों थ्योरम्स के प्रूफ भी तैयार करें। और सब स्पेस प्रूव करने का तरीका हम ज़्यादातर इस थर्ड थ्योरम के आधार पर लेते हैं। यानी जब भी हमें किसी को सब स्पेस प्रूव करना होता है तो हम तीन बातें प्रूव कर देते हैं। डब्लू वेक्टर स्पेस वी का सबसेट है ये प्रूव कर देते हैं, डब्लू नॉन एम्प्टी है ये प्रूव कर देते हैं, दो स्वेच्छ स्केलर लेते हैं और दो डब्लू के स्वेच्छ वेक्टर लेते हैं और उनका कॉम्बिनेशन बनाकर हम प्रूव कर देते हैं कि कॉम्बिनेशन भी डब्लू में आ गया। तो इससे ये प्रूव हो जाता है कि W is a subspace of V. तो ये सब स्पेस का कंसेप्ट था और सब स्पेस के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने सॉल्व किए थे, तो उन सभी एग्जाम्पल्स को रिवाइज कर लें। सब स्पेस के बाद अगर हम बात करें तो उसके बाद हमने पढ़ा था linear combination and linear span, जो मेरे जस्ट पिछले वीडियोस में भी डिटेल में उपलब्ध है। उसको भी हम अभी शॉर्ट में रिवाइज कर लें कि linear combination and linear span क्या होते हैं। अगर alpha one, alpha two and so on alpha n किसी वेक्टर स्पेस वी के वेक्टर्स हैं और वो vector space V over the field है, जितने ये वेक्टर्स हैं उतने ही हम स्केलर्स ले लें, alpha one, alpha two up to alpha n, a one, a two up to a n, यानी कि elements of F that is scalars. एक एक स्केलर को एक एक वेक्टर से बाह्य संक्रिया द्वारा मल्टीप्लाई करते हुए फिर सबको जोड़ दें तो बनेगा A one alpha one plus so on A n alpha n. ये भी एक वेक्टर ही आएगा वी का। मान लो ये अल्फ़ा आता है तो फिर हम कहेंगे कि ये अल्फ़ा जो वेक्टर है वो इन vectors alpha one, alpha two, alpha n का लीनियर कॉम्बिनेशन है। तो ये लीनियर कॉम्बिनेशन का कंसेप्ट था। लीनियर कॉम्बिनेशन के कंसेप्ट से ही निकलता है लीनियर स्पान। ये तो था लीनियर कॉम्बिनेशन, रैखिक संचय, और दूसरा होता है लीनियर स्पान, रैखिक विस्तृति। वो क्या होती है? S vector space V over the field F के कुछ वेक्टर्स का सेट है, यानी S is a subset of V. तो एस में वी के कुछ वेक्टर्स होंगे, for example alpha one, alpha two, alpha three, alpha four. मान लो ये एक सेट है चार वेक्टर्स का वी के।
अब एस के इन वेक्टर्स से जितने भी लीनियर कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं, इनके रैखिक संचय, उन सबका सेट रैखिक संचयों से बनने वाले वेक्टर्स का सेट बना लेंगे तो वो एल एस द्वारा डिनोट होगा और इसको हम कहेंगे लीनियर स्पान ऑफ एस, यानी एस की एक घात विस्तृति। तो इसमें क्या आएंगे, इन वेक्टर्स से बने कॉम्बिनेशंस। अब इन वेक्टर से बने कॉम्बिनेशन में कितने वेक्टर्स लेने, कितने भी ले सकते हो, एक वेक्टर का कॉम्बिनेशन, कोई से दो वेक्टर का कोई सा भी कॉम्बिनेशन, तीन का कॉम्बिनेशन, चार का कॉम्बिनेशन, इन वेक्टर्स में से कुछ या सब वेक्टर लेकर बनने वाले सभी लीनियर कॉम्बिनेशंस का सेट होता है एल एस। तो जैसे एस में चार हैं लेकिन एल एस में इनफाइनाइट हो जाएंगे क्योंकि फील्ड एफ में अनंत अवयव होते हैं और कॉम्बिनेशन जब हम बनाते हैं तो वो गुणांक बदल बदल करके बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं ले लूँ alpha one, alpha three and alpha four और तीन स्केलर्स ले लूँ तो कॉम्बिनेशन बनेगा A one alpha one plus A three alpha three plus A four alpha four. ये एक वेक्टर आएगा और ये एल एस का अवयव कहलाएगा। अब अगर हम इन coefficients A one, A three, A four के वैल्यू बदल दें, दूसरे ले लें, तो दूसरा वेक्टर आ जाएगा, वो भी एल एस का होगा। तो इस तरह से एस के इन वेक्टर्स से बनने वाले जितने भी लीनियर कॉम्बिनेशंस हैं उनका सेट एल एस होता है। तो ये linear concept, linear combination and linear span का कंसेप्ट है और इसके आधार पर फिर हम कई थ्योरम्स प्रूव करते हैं। उन थ्योरम के एटलीस्ट स्टेटमेंट में रिवाइज कर दूं। उससे पहले एक और कंसेप्ट लीनियर सम, उसको भी ले लें। लीनियर सम, रैखिक योग। अगर S and T vector space V over the field F के सब स्पेस हैं, ये ध्यान रखें उप समुच्चय नहीं है, उप समष्टि है, सब स्पेस उप समष्टि हैं, तो एस प्लस टी एक सेट बन जाता है नया, और वो कैसे बनेगा, एस के हर अवयव और टी के हर अवयव को जोड़ जोड़ कर नए वेक्टर्स बनेंगे, यानी एस प्लस टी का की डेफिनेशन हो जाएगी X plus Y where X and X belongs to S and Y belongs to T, यानी एस के हर अवयव और टी के हर अवयव को जोड़ जोड़ कर जो वेक्टर्स बनेंगे उन सब वेक्टर्स का सेट हो जाएगा एस प्लस टी। तो ये कहलाता है लीनियर सम, दो सब स्पेसेस का लीनियर सम। और एक थ्योरम में हमने ये प्रूव किया था कि ये लीनियर सम भी एक सब स्पेस होता है।
दो सब स्पेसेस का लीनियर सम भी एक सब स्पेस ही होता है। और इससे पहले हमने यूनियन और इंटरसेक्शन से रिलेटेड थ्योरम भी पढ़ी थी। अगर एस और टी दो सब स्पेस हैं तो इनका intersection S intersection T always sub space होता है और इनका union S union T always sub space नहीं होता, कंडीशनल होता है। यानी S union T sub space हो सकता है, केवल तभी होगा जब या तो एस सबसेट हो टी का या टी सबसेट हो एस का। तो इस कंडीशन के संतुष्ट होने पर यूनियन सब स्पेस हो जाता है और अगर ये कंडीशन संतुष्ट ना हो तो यूनियन सब स्पेस नहीं होता है। तो इंटरसेक्शन वाली थ्योरम, यूनियन वाली थ्योरम और लीनियर सम प्रूव करने वाली थ्योरम, ये तीन थ्योरम भी हमने अभी कुछ ही दिन पहले पिछले वीडियोस में डिटेल में एक्सप्लेन भी की थी। इसके अलावा एक और थ्योरम पिछले वीडियोस में हमने प्रूव की है और वो ये है कि एस अगर किसी वेक्टर स्पेस का नॉन एम्प्टी सबसेट है, उपसमुच्चय, एस नॉन एम्प्टी है और vector space V over the field F का सबसेट है, तो जो एस का लीनियर स्पान होता है वो भी वो सब स्पेस होता है और एस का सुपरसेट होता है, वो एस को अंतर्विष्ट करता है। यानी किसी समुच्चय एस का लीनियर स्पान एस को अंतर्विष्ट करता है, एस का सुपरसेट होता है, और दूसरा वो अपने आप में सब स्पेस होता है। यानी एस भले ही मात्र समुच्चय है लेकिन एल एस हमेशा सब स्पेस होता है, एस को अंतर्विष्ट करता है। और एस को अंतर्विष्ट करने वाले जितने भी सब, सब स्पेस हो सकते हैं उनमें ये सबसे छोटा भी होता है। तो ये एक थ्योरम और प्रूव की थी, यानी उसमें हमने तीन बातें प्रूव की थी। एस को एल एस अंतर्विष्ट करता है, पहली बात। दूसरी बात, एल एस अपने आप में एक सब स्पेस है यानी उपसमष्टि है। और तीसरी बात, एस को अंतर्विष्ट करने वाली कोई भी अन्य उपसमष्टि हो तो वो एल एस से बड़ी ही होती है, यानी एल एस उनमें सबसे छोटा होता है। तो ये थ्योरम भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद लास्ट वीडियो में हमने एक थ्योरम ये की थी कि अगर S और T किसी vector space V over the field F के सब स्पेसेस हों, उपसमुच्चय नहीं उपसमष्टियाँ हों, तो इनका जो यूनियन है वो भले ही उपसमष्टि होगा या उपसमुच्चय होगा, लेकिन उस यूनियन का लीनियर स्पान सब स्पेस होगा। वो सब स्पेस इन दोनों उपसमष्टियों के रैखिक योग से बनने वाला जो सब स्पेस है एस प्लस टी, उसके बराबर होता है। यानी linear span of S union T is always equal to S plus T, where S and T are sub spaces of vector space V over the field F. तो इतना तो हमने डिटेल में इस साल भी वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से पढ़ लिया है और ये सब आपको यूट्यूब पर उपलब्ध है। linearalgebra में इससे आगे जो पढ़ना है उसको मैं रैपिडली रिवाइज करूँगा, लेकिन आज का ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, तो इससे आगे हम चलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सभी के लिए धन्यवाद। जय हिंद।